हाय एवरीवन, स्वागत करते हो आपका अपनी चैनल @grahany garden blogs में। दोस्तों, जैसे ही गर्मी आती है वैसे हमारी सभी हाउस वाइफ का काम बिल्कुल चालू हो जाता है, क्योंकि ठंडी के मौसम के लिए और बरसात के मौसम के लिए हमें सारी तैयारियां करनी होती है एक साथ में। आज हम लोग मिर्ची को ठंडी और बरसात के लिए कैसे स्टोर करके रखना है, बस उसी का वीडियो हम लोग आज देखने वाले हैं। तो यहाँ मिर्ची को मैंने एक धूप पहले अच्छे से सुखा लिया है और उसके पूरी सफाई करने के बाद में, मतलब जैसे डंठल वगैरह कचरा निकालने के बाद में चक्की से इसका पूरा पाउडर हमने बनाकर ला लिया है। पाउडर बनाकर लाने के बाद में हमें एक कटोरे में निकाल लेना है और उसके बाद में हमें सेफ्टी से ही रखना होगा, क्योंकि बहुत जल्दी बरसात के मौसम में इसमें कीड़े लग जाते हैं, मतलब जाले वगैरह लग जाते हैं, तो फिर हमें छान छान कर यूज करना होता है और कीड़े लगने की वजह से हमारे मिर्ची पाउडर का कलर भी चला जाता है और टेस्ट भी कम हो जाता है। तो बस इसके लिए हमें हींग लेना है, पाउडर वाला हो या फिर डिगले वाला हो, कोई भी हम लोग यूज कर सकते हैं। तो बस एक चम्मच हमने यहाँ पर हींग पाउडर लिया है और इस मिर्ची पाउडर में हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। वैसे भी अगर हम लोग कोई सब्जी बनाते हैं और सब्जी में मिर्ची वगैरह डालते ही है तो उसमें भी हम लोग सब्जियों में हींग पाउडर का उपयोग करते ही है। कभी-कभी करते हैं लेकिन हम करते ही है। इसलिए अगर हम मिर्ची पाउडर में अगर हींग पाउडर को मिला देते हैं तो हमें ना सब्जी में डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और हमारे जो मिर्ची का कलर, टेस्ट और कीड़ों से बचने का बहुत ही सिंपल सा तरीका है। ये हमारा घरेलू तरीका है, इसे अपना कर हम लोग बहुत ही आसान तरीके से मिर्ची को एक साल के लिए हम लोग स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि बड़ी ही मेहनत हमें करना होता है और अगर कीड़े वगैरह लग जाते हैं तो बहुत टेंशन हो जाती है कि इतनी मेहनत करने के बाद में भी हमारे मिर्ची पाउडर में कीड़े लग गए हैं और फिर मजबूरी ये रहती है कि हमें उसे खाना ही होता है, क्योंकि मेहनत के साथ में भी और स्टोर करके रखा है तो नुकसान भी करने का मन नहीं होता है, क्योंकि हाउस वाइफ इन चीज़ों में बहुत ही सेफ्टी बरतती है। तो बस इस प्रकार से हमें एक स्टील के डिब्बे में या फिर प्लास्टिक के डिब्बे में, जो भी डिब्बा हमारे घर में हो एयर टाइट, उसमें हम लोग पैक कर सकते हैं। तो चलिए, हमारा मिर्ची पाउडर तो पैक हो चुका है। उसी के बाद में हम लोग धनिया पाउडर को भी पैक करना है। तो धनिया पाउडर को भी हमें एक धूप अच्छे कड़क धुका दिखा देना है, क्योंकि अभी गर्मी के मौसम में बहुत तेज़ धूप रहती है और इस धूप का उपयोग हम लोग बखूबी तरह से करते हैं।
तो यहाँ हमने एक धूप दिखा दिया है और धनिया को इकट्ठा हमने यहाँ कटोरे में रख लिया है और उसके बाद में हमें चलनी से छान लेना है, क्योंकि बहुत सारी इसमें डस्ट भी रहती है और छोटे-छोटे मिट्टी कंकड़ रहते हैं, तो इसे हमें मोटी वाली चलनी से छान लेना है। छानने के बाद में भी इसमें भी बहुत सारा ऐसा लकड़ी वगैरह कचरा वगैरह रहता है, तो उसे भी हमें साफ़ करना है, क्योंकि ठंडी के मौसम के लिए हमें इसे स्टोर करके रखना है। और धनिया पाउडर तो ऐसा है कि हर मसालों में, हर सब्जी में इसका उपयोग किया ही जाता है और अभी ज़्यादा मात्रा में किया जाता है। यहाँ मेरा पाँच किलो धनिया है जिसे मैंने छान कर धूप दिखाकर अब हमें इसे अच्छे से साफ़ कर लेना है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी रहती है, हम लोग जब खेतों से लेकर आते हैं तो इतनी सफाई तो नहीं हो पाती, इसलिए हमें स्टोर करने के पहले सारी सफाई करना होता है। तो इस प्रकार से हमें पूरे धनिए को साफ़ कर लेना है। फिर दो घंटे धूप दिखाने के बाद में फिर इसका हमें ला लेना है पाउडर बना के चक्की से। धनिया पाउडर ऐसा है कि हम लोग मिक्सर के जार में नहीं पीस सकते हैं, इसलिए हमें चक्की से ही पिसा कर ला, लाना पड़ता है। तो बस यहाँ हमने पूरा पाँच किलो धनिया इकट्ठा पिसा कर ला लिया है। अब हमें करना है इसे स्टोर, क्योंकि स्टोर करने के लिए हमें बहुत सारी चीज़ों का भी ध्यान रखना होता है, क्योंकि हमें साल भर के लिए स्टोर करना है। तो बस इसमें हमें एक चम्मच डाल देना है हींग पाउडर। मेरा पाँच किलो धनिया है, इसलिए दो चम्मच हमें हींग पाउडर डालना है। वैसे डिगले वाला अगर हमें डालना है तो वो कभी मतलब एक ही तरफ रहेगा, लेकिन अगर जो पाउडर वाला अगर हम लोग डालते हैं तो पूरे धनिया पाउडर में हमारा मिक्स हो जाएगा। इसलिए हमें पिसा हुआ ही हींग पाउडर इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद में हमें इस प्रकार से एयर टाइट डिब्बा लेना है, स्टील का हो, कांच का हो या फिर प्लास्टिक का हो, मतलब इस प्रकार का हमें डिब्बा ले लेना है और उसमें पन्नी एक अच्छे से लगा लेना। और पन्नी की तो कोई दिक्कत ही नहीं जाती है, क्योंकि हम लोग बहुत सारी ऐसे शॉपिंग वगैरह करते हैं तो उसमें हमारी पन्नियाँ आती है और पन्नी का हम लोग उपयोग बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ताकि हर दिन का जो नए-नए मेरे वीडियो ब्लॉग आते रहते हैं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँचे। तो इस प्रकार से हमें पूरा हमने धनिया यहाँ पैक करके रख दिया है एक साल के लिए। अब हम करते हैं हल्दी पाउडर को भी इसी प्रोसेस से हमें पैक करना है, लेकिन उसके लिए भी हमें बहुत कुछ थोड़ी सी सावधानियाँ बरतनी होती है, क्योंकि हल्दी पाउडर ऐसा है कि इसमें हमें हींग पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन हल्दी पाउडर में बहुत जल्दी कीड़े लग जाते हैं, इसलिए हमें छान छान कर ही यूज करना रहता है। तो यहाँ पर मैंने दो किलो हल्दी लाई है और हल्दी को हमें अच्छे से एक पानी से धुल लेना है, क्योंकि मार्केट से अगर हम लोग लाते हैं तो बहुत सारी डस्ट वगैरह लगी रहती है। तो हमें इसे धुल कर पंखे में दो तीन मिनट के लिए हमें डाल देना है और उसके बाद में चक्की से इसका भी पाउडर हमें बनाकर ला लेना है। तो यहाँ मैंने पूरा पाउडर बनाकर यहाँ रेडी कर लिया है। अब हमें हमने धनिया और मिर्ची को तो हमने एक साथ ऐसे ही स्टोर कर दिया था, उसे हमें छानने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी, लेकिन हल्दी पाउडर को हमें छान कर ही पैक करना है, क्योंकि इसमें बड़े बड़े डिगले वगैरह भी रहते हैं या फिर कुछ जैसे डालते समय, पीसते समय कुछ दाने छूट जाते हैं, तो इसलिए हमें हल्दी पाउडर को कभी भी छान कर ही स्टोर करके रखना है। और हल्दी को हम लोग बहुत सारी ऐसी चीज़ों में उपयोग करते हैं, जैसे पेक वगैरह लगाने के लिए और उपटन वगैरह, बहुत सारी ऐसी चीज़ें रहती है जिसके लिए हम लोग उपयोग करते हैं, इसलिए हमें छान कर ही इसे स्टोर करना है। तो दोस्तों इस प्रकार से इसमें इसे भी पैक करने के लिए हमें एक एयर टाइट डब्बा ही लेना है। मैंने तीनों डब्बे में ही मुझे पैक करना था, इसलिए मैं तीनों डब्बे एक साथ में ही मैंने सफाई करके रख दिया था। और अब हमें इसमें भी पन्नी ले लेना है, पन्नी में ही इसे पैक करना है, क्योंकि हवा नहीं लगना चाहिए, चाहे हमारा मिर्ची, धनिया, हल्दी कोई भी हो, क्योंकि एक साल के लिए और बरसात के मौसम में बहुत जल्दी कीड़े लग जाते हैं, इसलिए हमें बहुत सेफ्टी रखना पड़ता है, मतलब ध्यान देना पड़ता है। अब दोस्तों हमने मिर्ची और धनिया में हींग पाउडर का उपयोग किया था, हम इसमें भी हींग पाउडर का उपयोग करेंगे, लेकिन मिर्ची धनिया में हमने डायरेक्ट डाला था, इसमें हमें डायरेक्ट नहीं डालना है, क्योंकि हमें इसे मतलब अन्य चीज़ों में भी इसका उपयोग किया जाता है, इसलिए हमें एक चम्मच हमें लेना है, छोटी चम्मच से ही हींग पाउडर लेना है। इसमें डिगले वाला हम लोग आराम से रख सकते हैं, लेकिन वो भी खुला नहीं रखना है हमें कभी भी, इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो हमें यहाँ पर एक चम्मच हींग पाउडर लेना है और कॉटन का कपड़ा लेना है, टेरीकाट का नहीं लेना है। कॉटन के हमें दो कपड़े लेना है और दो कपड़ों की हमें बनाना है पोटली। दोस्तों मेरा आज का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करिए और अगर पसंद आता हो तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले दोस्तों, क्योंकि हर दिन मेरे ऐसे नए नए ब्लॉग और वीडियो अपने किचन से रिलेटेड आते रहते हैं। तो चलिए हम लोग इसी प्रकार से दो पोटली बनाकर यहाँ रेडी कर लेंगे, क्योंकि हींग पाउडर ऐसा रहता है कि हमारे सब्जी वगैरह में टेस्ट तो आता ही है, क्योंकि हींग हींग पाउडर हम लोग डालकर सब्जी कभी बनाते हैं, दाल वगैरह में भी तड़का लगाकर हम लोग बनाते हैं, लेकिन कीड़ों से बचने के लिए ये एकदम कारगर उपाय है और एकदम घरेलू तरीका है, कोई इसमें ज़्यादा झमेला नहीं रहता है। लेकिन हमारे धनिया, मिर्ची, हल्दी को सेफ्टी रखना ज़रूरी होता है, इसलिए हमें इसका उपयोग करना है। तो बस एक पोटली हमें इस डिब्बे में रख देना है और उसके बाद में हमें डाल देना है हल्दी पाउडर को। पूरी हल्दी पाउडर हमें डिब्बे में भर देना है, क्योंकि एक साल के लिए स्टोर करना रहता है तो ज़्यादा रहता है हमारा हल्दी, मिर्ची, धनिया पाउडर, तो हमें सेफ्टी तो करना ही होता है। लेकिन हाउस वाइफ बखूबी तरह से जानती है कि एक साल के लिए हमें स्टोर करके रखना है तो कैसे सेफ्टी करके रखना होता है। तो बस हमारी हल्दी हम डालने से पहले हमने एक पोटली डाल दी थी और अब डालने के मतलब पूरा पैक करने के बाद में हमें फिर दूसरी पोटली डाल देना है। और उसके बाद इसके मुंह को हमें अच्छे से एक रबड़ बैंड लेना है और रबड़ बैंड लगाकर हमें कर देना है पैक। और पैक करने के बाद में हमें इसका ढक्कन कर देना है पैक। और अब हमें कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ना हमारा हल्दी, मिर्ची, धनिया कोई भी ख़राब होने का चांस नहीं है। लेकिन जब भी हम लोग इसे खोलें तो सेफ्टी से ही खोलें और इसी प्रकार से हमें इसे पैक करके फिर रखना है। तो दोस्तों आज का मेरा ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। और एक बार फिर बोल रही हूँ कि पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए दोस्तों। चलिए मिलते हैं ऐसे ही न्यू ब्लॉग में, न्यू वीडियो के साथ में, न्यू रेसिपी के साथ में। Thank you.